जय Hind students, welcome to Taruna Defence Academy, let's serve India together. अभी इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ कि जो कल Twitter कैंपेनिंग होने वाली है आर्मी के स्टूडेंट्स के लिए, तो उसमें जो हैशटैग हम चलाने जा रहे हैं, जो हम चाहते हैं ट्रेंड हो, क्योंकि अगर ट्रेंड नहीं होगा तो हमारी जो बात है या जिस लिए इतनी मेहनत की जा रही है वो सफल नहीं हो पाएगी। तो उसके लिए जो ध्यान में रखने वाली बातें हैं वो मैं बताने वाली हूँ। सबसे पहले तो ये जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक Twitter यूज़ नहीं किया तो उनके लिए ये कि Twitter यूज़ कैसे करते हैं, अकाउंट कैसे बनाते हैं Twitter पर, और जो है ट्वीट कैसे करते हैं, हैशटैग डालना है तो हैशटैग कैसे डालना है, क्या उसकी स्पेलिंग होगी, बीच में स्पेस नहीं देना है, इस तरह की जो जानकारी है मैं इस वीडियो में आपको दूंगी। साथ में जो बड़े लोग हैं जिन तक हम अपनी बात पहुंचाना चाहते हैं उनको इसमें टैग कैसे करना है वो इन्फॉर्मेशन भी बताऊंगी, और साथ में ये भी कि हम कोई फ़ोटो या वीडियोस के साथ शेयर करना चाहते हैं तो वो कैसे करना है, और इम्पॉर्टेंट बात इसमें होती है कि रीट्वीट कैसे करना है उसको ज़्यादा से ज़्यादा। तो इस पे चर्चा करेंगे इस वीडियो में। तो मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर करूंगी अभी।
तो आप सबके सामने स्क्रीन शेयर कर दी गई है, सभी को दिख रही होगी। अब देखो इसमें ये जो प्ले स्टोर का ऑप्शन है, एकदम नए स्टूडेंट उनके लिए मैं बता रही हूँ, प्ले स्टोर का ये ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे आप अपने मोबाइल में और ऊपर ही ऊपर यहाँ पे ये जो लेंस का निशान है, सर्च, इसमें Twitter को सर्च करेंगे, T W I double T E R, Twitter आ जाएगा आपके सामने। ये बर्ड का, चिड़िया का निशान है, यही आइकन या लोगो है Twitter का। ओके, जिसने इंस्टॉल पहले से कर रखा है उसको तो आइडिया होगा, और जिसने नहीं कर रखा वो इंस्टॉल करेंगे पहले और फिर इसको ओपन करेंगे यहाँ से हम। तो इस तरह का पेज हमारे सामने ये आएगा। ओके, अब यहाँ पे आपको क्या करना है, ये देखो, जिसने पहले से अकाउंट बना रखा है या जो गूगल के साथ लॉगिन करना चाहता है वो डायरेक्ट यहाँ से कर सकता है, जिसका पहले से है। बट जिसका नहीं है उसको क्रिएट अकाउंट, ये ब्लू कलर में दिख रहा है ना क्रिएट अकाउंट, इसके ऊपर आप जाएंगे। और जिसने पहले से बना रखा है वो यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे क्रिएट अकाउंट पे हम जा रहे हैं अभी, ये देखो ये क्रिएट अकाउंट, इस पे हम जा रहे हैं। तो इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको नेम और फ़ोन नंबर या फिर ईमेल आईडी डालनी है। मैं यहाँ पे फ़ोन नंबर डालती हूँ। देखो इसमें यूज़ ईमेल आईडी दिया हुआ है, अगर ईमेल आईडी डालना चाहते हैं तो आपको ये, ये वाले पे क्लिक कर देना है, वरना ये यहाँ पे फ़ोन का, अभी फ़ोन का आ रहा है, ठीक है। तो मैं फ़ोन नंबर ही डाल रही हूँ इसके अंदर।
ये मैंने यहाँ पे फ़ोन नंबर डाल दिए हैं। अब मैं यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल रही हूँ। डेट ऑफ बर्थ में ये देखो नीचे आपको यहाँ पे दिया हुआ है ना, इसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पे डालना है आपको। तो मेरी डेट ऑफ बर्थ मैं यहाँ पे डालती हूँ, ठीक है, ten September nineteen ninety six, ten September nineteen ninety six. ये मैंने मेरी डेट ऑफ बर्थ फिल कर दी है, जो कि यहाँ पे ऊपर आपको शो हो जाएगी। शो हो रही है ना आपको, यहाँ पे शो हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे जो ये नेक्स्ट लिखा हुआ आ रहा है इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में ये दोबारा नेक्स्ट लिखा हुआ आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे और create your account and this, अब साइन अप यहाँ पे कर देंगे। जो ये ब्लू कलर का निशान है साइन अप लिखा हुआ, इस पर क्लिक कर देंगे। वेरीफाई योर फ़ोन नंबर, आपका फ़ोन नंबर पे मैसेज जाएगा और जो वेरीफाई होगा तो इसको ओके करेंगे आप, और नंबर में लिखने में कोई गलती होगी तो उसको एडिट भी वापस कर सकते हैं। अब यहाँ पे मेरे पास ये कोड आया है जो कि अपने आप फिल हो गया। अगर इस फ़ोन के अंदर ही ये सिम है जिस नंबर को मैंने फिल किया है, किसी अदर फ़ोन में हो तो उसमें से आप कोड लेके यहाँ पे फिल कर सकते हो। इसको डन करेंगे एंड नेक्स्ट कर देंगे। तो यहाँ पे अब आपको कोई पासवर्ड देना है, ये पासवर्ड देंगे। अब ये शो नहीं करना है आपको किसी को पासवर्ड, ये आपका पर्सनल पासवर्ड होना चाहिए। तो मैं पर्सनल इसमें पासवर्ड मैं देती हूँ और पासवर्ड देने के बाद क्या करेंगे, इसको नेक्स्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास पिक ए प्रोफाइल पिक्चर, यहाँ पे आप अपनी फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। कैसे करेंगे, इस पर क्लिक करके चूज़ फ्रॉम योर गैलरी और टेक फ़ोटोज़ टाइम भी आप ले सकते हैं, ठीक है। तो जो भी आपको करना हो, मैं अभी के लिए नहीं कर रही हूँ। अब यहाँ पे क्या है, स्किप फॉर नाउ भी कर सकते हैं आप इसको, या अदर आप इंफॉर्मेशन देना चाहो तो वो भी कर सकते हैं। अभी मैं नहीं कर रही तो मैं इसको आगे कर देती हूँ। अभी आपकी बायो में आप कुछ भी लिखना चाहते हो, आर्मी स्टूडेंट या जो कुछ भी लिखना चाहते हो आप लिख सकते हैं। यहाँ आर्मी स्टूडेंट लिख देना, ठीक है, आर्मी स्टूडेंट। नेक्स्ट करते हैं इसको। अब यहाँ पे आपको what should we call you, मतलब Twitter बोल रहा है कि आपको क्या बोलूँ मैं, मतलब आप अपना जो यूज़र नेम लिखना चाहते हो वो यहाँ पे बता सकते हो आप, ठीक है। इसको Taruna Rathore आर्मी लिखने की ट्राई करती हूँ मैं, ओके। हम्म, ये नया नाम है, ग्रीन निशान आ गया ना यहाँ पे, ये देखो, मतलब इसको Twitter ले पा रहा है, तो मैंने ये मेरा नाम यहाँ पे लिख दिया एक बार के लिए, ओके।
अब यहाँ पे मैं इसको नेक्स्ट करती हूँ, ठीक है, नेक्स्ट कर रही हूँ मैं वापस से, तो ये आपके सामने शो होगा। ये एक बार के लिए मैं नोट नाउ कर रही हूँ। भाषा कौन सी आप चूज़ करना चाहते हो, जो भी मैं इंग्लिश और हिंदी को प्रीफर करती हूँ। यहाँ पे आप जो भी करना चाहो, हिंदी इंग्लिश तो करनी ही है आपको। तो नेक्स्ट करेंगे इसको करके आगे। What do you want to see on Twitter, अब आप क्या इसमें देखना चाहते हो उस पर आपको क्लिक कर देना है, जो भी आपका इंटरेस्ट है यहाँ पे। तो आप इसको थोड़ा नीचे लेके आओगे और यहाँ पे आपको मिलेगा कैरियर। कैरियर्स के अंदर आपको एजुकेशन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे आप एजुकेशन में, और, और भी इसमें आप जितना भी क्लिक करना चाहो कर सकते हो, चूज़ कर सकते हो, ठीक है। मैं अभी इतना नहीं देख रही, इतना टाइम नहीं है। नेक्स्ट करती हूँ अभी मैं इसको। अब किसको फॉलो करना चाहते हो आप इनमें से, मतलब जो अकाउंट्स यहाँ पे हैं अच्छे अकाउंट्स हैं, तो लाइक सोनू सूद पसंद है मुझे तो मैं उसको फॉलो कर लेती हूँ। उसके बाद अभी मैं नहीं किसी को फॉलो कर रही। एंड यस, अब यहाँ पे नेक्स्ट कर लेते हैं, चलो वापस नेक्स्ट करते हैं। तो इस तरह से ये Twitter का जो होम पेज है वो हमारे सामने ओपन होके आता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है, जब आपको ट्वीट करना है, एक तो टाइम आपको पता ही है ग्यारह बजे करना है कल। प्लस का निशान दिख रहा है, इस प्लस के निशान पे क्लिक करते हैं और ट्वीट का ऑप्शन नीचे नीचे आ रहा है ब्लू कलर का, इस पर क्लिक करते हैं। तो व्हाट्स हैपनिंग ये पेज आपके पास आ जाएगा। इसमें लिखना है अब आपको, ठीक है। इसमें क्या लिखना है, सबसे पहले तो इसमें आपको लिखना है हैशटैग लिखना ज़रूरी है। अगर आपने हैशटैग नहीं लिखा, जितनी भी बात लिख दी और तो वो हैशटैग उसमें काउंट नहीं होगा और ट्रेंड कराने में जो है आपका मैसेज भूमिका नहीं निभाएगा। तो सबसे पहले तो हैशटैग लिखना है। हैशटैग क्या है अपना, अपना हैशटैग है JusticeForArmyStudents, जिसमें जो हर वर्ड है उसका पहला जो लेटर है वो कैपिटल है। तो कैपिटल करेंगे जे को सबसे पहले, justice, J U S T I C, justice लिख दिया, J U S T I C E. मैं स्पेलिंग आपको बता रही हूँ एक एक करके, रॉन्ग नहीं होनी चाहिए बिल्कुल भी। अब फोर का एफ कैपिटल करेंगे, बाकी सब स्मॉल में रहने देंगे, फोर। उसके बाद में आर्मी का ए कैपिटल करेंगे और यहाँ आर्मी लिख देंगे। उसके बाद स्टूडेंट्स का एस कैपिटल करेंगे, S T U D E N T S. Spelling देख रहे हैं आपने, मैंने क्या लिखा है, JusticeForArmyStudents, समझ रहे हैं। जस्टिस का जे कैपिटल है, फोर का एफ कैपिटल है, आर्मी का ए कैपिटल है और स्टूडेंट्स का एस कैपिटल है, ठीक है।
तो ये आपको लिखना है। और मैं क्या देख रही हूँ कि 260 ट्वीट आज ही हो चुके हैं इसके ऊपर। एक फिक्स डेट पे लिखना है, देखो आपको एक फिक्स डेट पे, समझ रहे हैं आप? तो ये आपको लिखना है। उसके बाद में नीचे लाती हूँ मैं इसको, ठीक है। तो ये हमारा हैशटैग हो गया। इसके बाद में जो भी आप अपने मन में है, जो भी चीज़ आप बोलना चाहते हो वो सब आप पहुँचाइए। जैसे कुछ मैसेज लिखते हैं, चलो हिंदी या इंग्लिश किसी भी लैंग्वेज में आप लिख सकते हो। लाइक कि आर्मी का एग्ज़ाम नहीं हो रहा, आर्मी का एग्ज़ाम टाइम पे होना चाहिए, आर्मी एग्ज़ाम डेट और army rally date, army rally date, या जो भी चीज़ आप लिखना चाहो कि आर्मी एग्ज़ाम डेट कब होगी, रैली डेट कब है, या आप कोई सूचना देना चाहो कि हमारे मतलब इतनी दिन हमें तैयारी करते हुए हो गए और हम इस तरह से परेशान हैं, तो ये चीज़ आप इसके अंदर अच्छे से लिख सकते हो। मैंने बस ऐसे लिख के एग्जाम्पल दिया है कि क्या लिखना है। नेक्स्ट हम करते हैं, अब आपको टैग करना है, अच्छे अच्छे लोगों को आपको टैग करना है। अब एट द रेट मैं यहाँ लगाती हूँ और नरेंद्र मोदी को टैग करूँगी मैं सबसे पहले। तो यहाँ पे ये ब्लू टिक आ रहा है ना नरेंद्र मोदी, इसको मैंने यहाँ पे टैग कर लिया है, ठीक है। नेक्स्ट मैं करती हूँ यहाँ पे राजनाथ सिंह को टैग कर सकते हैं, तो राजनाथ सिंह को टैग करते हैं। चलो राजनाथ सिंह ये आ गए यहाँ पे, तो सेकंड नंबर पे दिख रहा है राजनाथ सिंह की फ़ोटो आ रही है, इनको मैं यहाँ टैग कर लेती हूँ। नेक्स्ट पीएमओ, पीएमओ इंडिया को टैग करेंगे। पीएमओ इंडिया ब्लू टिक आ रहा है ना, नरेंद्र मोदी जी की फ़ोटो है यहाँ पे, प्रधानमंत्री जी की फ़ोटो है, इसको कर देंगे। इसके बाद में आर्मी के कुछ अच्छे लीडर्स चुनेंगे हम, लाइक मनोज मुकुंद नरवणे को हम टैग कर सकते हैं, करेंगे। चलो लिखते हैं मनोज मुकुंद, ये यहाँ पे मुझे मिल नहीं रहा है, देखते हैं एक मिनट। इनका अकाउंट शायद जनरल नरवणे नाम से था, ध्यान से याद नहीं, टाइप करके देखते हैं। चलो जनरल नरवणे, देखो ये मेजर बख्शी इन सबका तो आ रहा है यहाँ पे, जनरल विजय कुमार सिंह। चलो कोई नहीं, इनका मुझे अकाउंट नहीं मिल रहा है, वो अकाउंट अपने बाद में देख लेंगे क्या अकाउंट है, और आपको इन सबके अकाउंट का जो स्पेलिंग है वो हम मैसेज कर देंगे Telegram में, Telegram ग्रुप में जुड़ जाना तो आप उसमें मैसेज कर देंगे। तो जितने भी यहाँ पे रहेंगे इस तरह से आप तरीका तो समझ ही गए हैं कि किस तरह से टैग करने हैं। अमित शाह जी को टैग कर सकते हैं इस तरह से, हम एट द रेट लिखेंगे अमित शाह, ये अमित शाह जी का आ गया, इसको कर देंगे ऑफिस ऑफ अमित शाह, ठीक है। तो ये कर सकते हैं अपने, तो ये कर लिया। और भी जितने लोगों को आप ज़्यादा से ज़्यादा टैग कर सकते हो, जो अच्छे लोग हैं, बड़ी पोस्ट पर हैं, उनको यहाँ पे हम टैग करेंगे। और उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे ये प्लस का निशान आपको दिख रहा है क्या, ये प्लस का निशान, इस प्लस के निशान से आप कोई और ट्वीट इसके अंदर बाद में ऐड करना चाहें वो भी कर सकते हैं, बट एक बार ये रहने देना। अब आपको क्या करना है, अगर आप कोई फ़ोटो या वीडियो शेयर करना चाहते हो तो यहाँ पे ये आपको ऑप्शन दिख रहा है ना फर्स्ट नंबर पे, इस ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आप ऐड कर सकते हो कोई फ़ोटो या वीडियो। और उसके बाद में क्या होगा, यहाँ पे जो अब लास्ट ऑप्शन आपके पास रहा है, ये जो ऊपर ट्वीट का निशान आपके पास है, इसको प्रेस करना है और ये ट्वीट आपका हो जाएगा। ट्वीट करते समय क्या ध्यान रखना है, ये जो हैशटैग आपने दिया है इसमें कोई भी स्पेस नहीं होना चाहिए, जो स्पेलिंग है वही स्पेलिंग होनी चाहिए, अलग-अलग स्पेलिंग नहीं करेंगे वरना ट्रेंड नहीं करेगा। यहाँ पे इस तरह से टैग करना है, एट द रेट का निशान लगाना है, नरेंद्र मोदी लिखेंगे, राजनाथ सिंह लिखेंगे, पीएमओ इंडिया लिखेंगे, अमित शाह लिखेंगे, इस तरह से और भी जो आर्मी के अधिकारी हैं उनका नाम भी लिख सकते हैं। तो इस तरह से ये आपका ट्वीट हो जाएगा। उसके बाद में आपको क्या करना है, जब ट्वीट हो जाता है, ट्वीट हो जाता है तो उसमें जो अच्छे अच्छे मानो कोचिंग्स हैं या बड़े चैनल्स हैं, जैसे आर्मी स्टडी है, शुभम ई क्लासेज है, आरजे किशन एजुकेशन है, तो इस तरह के जो चैनल है, जैसे हमारे चैनल के लिए भी कर सकते हो आप, तो उन जो टीचर्स ने जो ट्वीट किए होंगे उनके ट्वीट्स को रीट्वीट भी आपको करना है। ट्वीट जो आपको दिखेगा उस ट्वीट के नीचे ही आपको रीट्वीट रीट्वीट का ऑप्शन आएगा आपके सामने, उसको रीट्वीट आपको करना है वहाँ पे। उसके अंदर रीट्वीट करते टाइम भी ये आपको ध्यान रखना है कि आपको JusticeForArmyStudents, ये जो हैशटैग है, ये हैशटैग ज़रूर आपको लगाना है। अगर आप ये हैशटैग नहीं लगाओगे, ये देखो इसके आगे आपको ये हैश का निशान भी लगाना है। कई बच्चे क्या करते हैं डायरेक्ट लिख देते हैं, ये निशान भी लगाना है हैशटैग का, ये वाला, समझ रहे हैं, ये निशान लगाएंगे, बीच में कोई भी स्पेस नहीं होगा, उसको रीट्वीट करते जाना है बार बार में, बार बार में, ठीक है। तो इस तरह से आप ये कर सकते हैं। और अधिक जानकारी आपको Telegram पे दे दी जाएगी, तो Telegram ग्रुप या ऐप जो है आप ज्वाइन कर लेना, उसके अंदर हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन आपको बता देंगे, जो भी अगर इसमें कुछ बदलाव होता है या कुछ चेंज होता है तो। और जो ये टैग्स हैं, जो स्पेलिंग है, वो भी मैं Telegram पे लिख के आपको भेज दूंगी, या फिर आप यहाँ पे भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, यहाँ पे आप डायरेक्ट भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे डायरेक्ट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इससे भी कर सकते हैं, या Telegram में लिख दूंगी, वो कॉपी पेस्ट कर देना, ठीक है। और कोई क्वेरीज आपको रहे, कुछ नहीं समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। Thank you so much, जय हिंद।